हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं एनटीए UGC NET दिसंबर 2023 के एग्जाम के मोस्ट एक्सपेक्टेड CUTOFF के ऊपर। एंड सब्जेक्ट था आपका एजुकेशन, जिसका पेपर कोड है 009। आपके एजुकेशन सब्जेक्ट का एग्जाम खत्म हो चुका है और आपको अब वेट रहेगा आपके रिजल्ट का। लेकिन रिजल्ट के पहले मोस्ट एक्सपेक्टेड CUTOFF आज की वीडियो में हम आप सभी के लिए लाए हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपका एग्जाम कैसा गया और आपका एग्जाम में जेआरएफ के लिए या नेट के लिए कितना चांसेस बन रहा है। लेकिन ये ऑफिशियल नहीं है, इसके आधार पे कोई भी आपको अंतिम निर्णय नहीं लेना है, फाइनल डिसीजन नहीं लेना है। हाँ, इसके आधार पे आप अपने परफॉर्मेंस को चेक कर सकते हैं और उम्मीद है कि इसी के आसपास 99% इसी के आसपास आपका फाइनल रिजल्ट का CUTOFF भी होना चाहिए। आपको बता दें, इस एग्जाम का जो CUTOFF तैयार किया गया है एजुकेशन सब्जेक्ट का, वो फोर पैरामीटर के आधार पर तैयार किया गया है। सबसे फर्स्ट पैरामीटर है आपके प्रेजेंट एग्जाम का क्वेश्चन पेपर का डिफिकल्टी लेवल, सेकेंड है स्टूडेंट फीडबैक लिया गया है, थर्ड आपका एक्सपर्ट देखा जाए तो एनालिसिस इसमें शामिल है। इसके अलावा फोर्थ पैरामीटर आपका ओल्ड एग्जाम का CUTOFF और उसका एनालिसिस। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं आज के वीडियो में पैरामीटर का। और अब चलते हैं आपके फाइनल CUTOFF के ऊपर। तो देखिए, आपके कैटेगरी वाइज नेट का यानी असिस्टेंट प्रोफेसर का और जेआरएफ का यहाँ पे मोस्ट एक्सपेक्टेड CUTOFF लाया गया है। एंड सबसे पहले बात किया जाए अनरिजर्व कैटेगरी का, तो अनरिजर्व कैटेगरी का बात किया जाए असिस्टेंट प्रोफेसर का ओनली नेट का, तो उम्मीद है कि 57% के आसपास आपका CUTOFF जाना चाहिए। आपको बता दें, इसके नीचे चांसेस देखा जाए तो कम है, लेकिन इसके ऊपर अगर आपका स्कोर जाएगा तो चांसेस बहुत बढ़िया आपके बनेंगे। तो 57% से ऊपर का स्कोर बहुत ही बढ़िया चांसेस लाएगा आपका जनरल कैटेगरी के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। जेआरएफ की बात किया जाए जनरल कैटेगरी की, तो 66%, 65% से ऊपर का स्कोर काफ़ी सेफ रहेगा। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात की जाए तो 55% से ऊपर का स्कोर आपका चांसेस बढ़िया क्रिएट करेगा असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। एंड 60 प्लस से ऊपर का स्कोर ज़्यादा स्ट्रांग रहेगा आपके लिए जेआरएफ के लिए। ओबीसी कैटेगरी की बात किया जाए तो 55% से ऊपर का स्कोर आपके लिए चांसेस क्रिएट करेगा नेट के लिए। एंड 60% से ऊपर का स्कोर या इससे थोड़ा सा नीचे भी जा सकता है, लेकिन उम्मीद है कि मोस्ट आपका इससे ऊपर ही जाना चाहिए। तो इसका आपका असर पड़ेगा कि आपका जेआरएफ क्लियर होने का चांसेस बहुत बढ़िया हो जाएगा। एससी कैटेगरी की बात की जाए तो 52% से ऊपर का स्कोर बेटर रहेगा असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एंड 55% से ऊपर का ही स्कोर आपके लिए चांसेस क्रिएट करेगा क्रिएट करेगा आपके जेआरएफ के लिए। एसटी कैटेगरी की बात किया जाए तो 48, 49 से ऊपर का स्कोर आपका जो परसेंटेज रहेगा स्ट्रॉन्ग चांसेस करेगा नेट के लिए, असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। एंड आपका कहा जाए फिफ्टी सिक्स फिफ्टी फाइव परसेंट से ऊपर का स्कोर स्ट्रॉन्ग रहेगा देखा जाए तो जे आर एफ जे के लिए। पीडब्ल्यूडी की बात किया जाए, इसे बहुत सारी सब कैटेगरियाँ हैं, टेन प्लस सब कैटेगरी है आपका पीडब्ल्यूडी में, तो एवरेज लिया जाए तो फोर्टी टू परसेंट से के आसपास का स्कोर आपके नेट के लिए बढ़िया रहेगा। एंड forty eight percent fifty percent से देखा जाए आसपास का स्कोर आपके जे के लिए बढ़िया रहेगा। ओके, तो आज के वीडियो में इतना ही। इससे जुड़ा हुआ कोई भी आपको क्वेश्चन पूछना है पूछ सकते हैं, और जब तक कि नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट आपके एग्जाम से जुड़ा नहीं लाते हैं तब तक के लिए thanks for watching educational channel और बेस्ट ऑफ लक आपके आगामी आने वाले रिजल्ट के लिए। Okay, thanks for watching educational channel और आप सभी का दिन बहुत बहुत शुभ हो।